बिहार के चर्चित IPS अधिकारी अमित लोढ़ा के खिलाफ ब्रश्टचार के मामले में FIR दर्ज की गई है। ये FIR, Prevention of Corruption Act और IPC की धारा 120B और 168 के तहत दर्ज हुई है। इसमें आपराधिक शडियंत्र रचने और सरकारी नौकरी में रहते हुए गैर कानूनी तरीके से व्यवसाई करने का आरोप लगाया गया है। अमित लोढ़ा फिलहाल बिहार पुलिस में इंस्पेक्टर जनरल यानी आईजी के पद पर तैनात है। दरसल OTT प्लैटफॉर्म पर आई एक नई वेब सीरीज खाकी दा बिहार चैप्टर इन दिनों सुरुख्यों में है। ये वेब सीरीज अमित लोढ़ा की किताब बिहार डायरीज पर आधारित है। बिहार पुलिस की आर्थिक अपराद शाखा ने इससे जुड़ी शिकायत दर्ज की। खबरों के मताबिक अमित लोढ़ा ने IPS रहते हुए Friday Storytellers नाम के Production House के साथ समझाता किया था। उनका यह समझाता कागजों पर भले ही एक रुपिय का था। लेकिन पुलिस का दावा है कि उनकी पत्नी के अकाउंट में करीब 49 लाक रुपै का Transaction हुआ था। इस रिपोर्ट के लिए BBC ने उनका पक्ष जानने की कोशिश की लेकिन उनसे संपर्क नहीं हुपाया। खबरों के मताबिक अमित लोड़ा के खिलाफ दर्ज F.I.R. में कहा गया है अमित लोड़ा ना तो एक जाने माने लेखक हैं और ना ही व्यवसाइक मकसद से उनको कोई किताब लिखने का अधिकार है। अमित लोड़ा ने इन सारे तथ्यों की परवह नहीं की और गैर कानूनी तरीके से पैसे कमाए। खबर के मताबिक अमित लोड़ा ने ब्लैक मनी को वाइट बनाने के लिए अपनी किताब बिहार डाइरीज का इस्तिमाल किया। जिस पर खाकी दा बिहार चैप्टर वेब सीरीज बनाई गई है। अमित लोड़ा 1998 बैच के IPS अधिकारी हैं। उन्होंने अपराध, राजनीती और अपने अनुभवों पर बिहार डाइरीज लिखी है। इस पर नेटफिक्स ने खाकी दा बिहार चैप्टर नाम से वेब सीरीज रिलीज की है। जिसे नीरज पांडे ने लिखा है और भव धूलिया ने डारेक्ट किया है। इस वेब सीरीज में साल 2000 में बिहार के शेखपुरा में चर्चित अशोक महतो गैंग की चर्चा है। अमित लोड़ा ने दिसंबर 2006 में अशोक महतो को गिरफतार कर पूरे देश में शोहरत पाई थी।